Hello everyone, welcome to Success Platform. तो कल की प्रीवियस क्लास के अंदर हमने लाइफ प्रोसेसेस के डाइजेशन के जो क्वेश्चंस थे उनको प्रैक्टिस किया था और आज ही क्लास में हम प्रैक्टिस करेंगे रेस्पिरेशन के क्वेश्चंस। ये मैंने पहले भी बताया था आपको, एमटीजी की जो बुक है वहाँ से इन क्वेश्चंस की हम प्रैक्टिस कर रहे हैं, जो आपके हेल्पफुल हैं, HTET के लिए भी हेल्पफुल हैं, DSSSB के लिए भी। अभी यही दो एग्ज़ाम्स हैं जो लाइमलाइट में हैं, तो इन दोनों के लिए आपके हेल्पफुल है। प्लस अभी अगर आपकी जो KVS की नोटिफिकेशन आएगी उसके लिए भी हेल्पफुल है और जो आपका NVS होगा। तो इन सब एग्ज़ाम्स की जो भी प्रिपरेशन कर रहा है उन सब के लिए ये जो क्वेश्चन प्रैक्टिस होगी आपकी हेल्पफुल रहेगी। अब हम क्वेश्चन कर लेते हैं आज वाले। देखो, पहला क्वेश्चन है volume of air, volume of air inspired और expired with each normal breath is. जो हम नॉर्मल ब्रेथ ले रहे हैं उसके साथ हमने इनहेल किया, एक्सहेल किया, तो उसको हम बोलते हैं टाइडल वॉल्यूम, जो आपकी 500 ml होती है। नॉर्मल इनहेल और एक्सहेल को हम बोलते हैं टाइडल वॉल्यूम। फिर आता है आपका इंस्पिरेटरी कैपेसिटी। देखो हम अगर यहाँ पे समझें तो देखो आपका किस तरीके से होता है। ये आपकी टाइडल वॉल्यूम है जिसमें आपने नॉर्मल इनहेल किया, एक्सहेल कर दिया, नॉर्मल इनहेल किया, एक्सहेल कर दिया। फिर आता है आपका इंस्पिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम। आपने नॉर्मल इनहेल किया, उसके बाद आप एक्स्ट्रा और इनहेल कर रहे हो, तो इस सारे को हम बोल देंगे inspiratory reserve volume. Tidal volume plus आपका टाइडल वॉल्यूम प्लस ये जो एक्स्ट्रा हमने इनहेल किया that is inspiratory reserve volume. तो ये टोटल हो गया आपका इंस्पिरेटरी कैपेसिटी। ठीक है, अब आपने ये एक्सहेल किया और एक्सहेल किया, आप एक्स्ट्रा और अगर एक्सहेल करते हो तो that is known as expiratory reserve volume, और इसको बोल देंगे ERV यानी एक्सपिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम। और ये हो जाएगा आपकी, अब इन दोनों को कंबाइन करके हम बोलेंगे एक्सपिरेटरी कैपेसिटी। ठीक है, अब यहाँ पे क्या हुआ, ये जो हमने एक्सहेल की इसके बाद भी कुछ एयर है जो आपके लंग्स के अंदर रह जाती है, उसको हम बोलते हैं रेजिडुअल वॉल्यूम, उसको हम बोलते हैं रेजिडुअल वॉल्यूम। बची खुची जो एयर होगी उसको बोल देंगे रेजिडुअल वॉल्यूम। तो अब ये टोटल आपकी लंग की कैपेसिटी होगी, जब इन सारों को प्लस करेंगे तो ये आपकी टोटल लंग कैपेसिटी होती है। और रेजिडुअल क्या हुई, जब आपने फोर्सफुल एक्सहेल कर दिया, ठीक है, नॉर्मली तो हम सांस एक्सहेल कर रहे हैं, आपने फोर्सफुली एक्सहेल कर दिया, उसके बाद भी कुछ एयर है जो आपके लंग्स में बचती है, उसको हम बोलेंगे रेजिडुअल वॉल्यूम। तो यहाँ पे आपके चारों क्लियर हो गए कि आपके क्या होते हैं।
ठीक है, तो इसका आंसर हो गया टाइडल वॉल्यूम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, to prevent the entry of food into the trachea the opening is guarded by. हमें पता है हमारा जो एलिमेंट्री कैनाल होता है किस तरीके से होता है, ये आपने माउथ हुआ, ठीक है, तो यहाँ पे जब माउथ से हम खाना खा रहे हैं और नोज से हमने हवा ली, तो दोनों का आपका कॉमन पार्ट होता है हमारा फेरिंग्स। यहाँ पे आपकी एयर भी आती है प्लस आपका फूड भी आएगा, ठीक है, एयर भी आया फूड भी आया। अब आगे आपकी दो पाइप्स होती हैं, एक होती है फूड पाइप और एक होती है आपकी विंड पाइप, ठीक है। This is your wind pipe known as trachea, known as trachea. This is food pipe known as food pipe known as oesophagus, ठीक है। ये आपकी फूड पाइप होती है, एक आपकी विंड पाइप होती है। अब इन्होंने बोला फेरिंग्स है, उसमें हवा भी आ रही है और आपका फूड भी आया। अब कैसे ये डिफरेंशिएट होगा कि ट्रैकिया के अंदर सिर्फ विंड जाएगी और फूड पाइप के अंदर फूड जाएगा? तो यहाँ पे हमारा एक फ्लैप होता है, एक ढक्कन होता है इस पाइप के ऊपर जिसको एपिग्लॉटिस बोलते हैं, जो इस पाइप को क्लोज कर लेगा। यही हमसे पूछा है कि क्या है जो प्रिवेंट करता है एंट्री ऑफ फूड। अब वो फूड है, जैसे देखो अगर आप खाते मतलब खाते वक्त बोलते हो तो उस केस में क्या होता है, एपिग्लॉटिस प्रॉपरली आपका क्लोज नहीं कर पाता विंड पाइप को, तो खाना आपका विंड पाइप में जैसे ही जाने लगता है आपको खांसी आती है। इसीलिए तो आपकी एंट्री को प्रिवेंट कौन करता है, epiglottis. The lungs are enclosed by a double layer membrane which is known as, that is known as pleura, pericardium heart की हो गई, ब्रोंकाई हमारी लंग्स के अंदर प्रेजेंट होती है, ठीक है। फिर है glucose gets converted into pyruvate. कौन सी साइकिल होती है? ये आपकी ग्लाइकोलाइसिस साइकिल होती है, जिसके अंदर क्या होता है, जो हम खाना खा रहे हैं, जो ग्लाइकोलाइसिस होता है, जैसे आपने ग्लूकोज को इनटेक किया, आपके सेल्स क्या करेंगे, इस ग्लूकोज को ले लेंगे, ठीक है, इस ग्लूकोज को ले लेंगे, इस ग्लूकोज को लेंगे और ऑक्सीजन की हेल्प से इसका ब्रेकडाउन कर देंगे, ठीक है। अब ये ग्लूकोज आपका चेंज होता है, सबसे पहले आपका चेंज होता है ये पायरुवेट के अंदर, ठीक है। टेन स्टेप की रिएक्शन होती है, टीजीटी में आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, और कहाँ पे होती है, ये साइटोप्लाज्म के अंदर होती है, ठीक है। आपसे सिर्फ यहाँ पे पूछेंगे तो साइकिल का नाम पूछ सकते हैं, बाकी ये भी नहीं पूछेंगे कि ग्लूकोज अगर पायरुवेट में कन्वर्ट होता है तो कौन सी साइकिल होती है, ये आपकी ग्लाइकोलाइसिस होती है। इसको हम ईएमपी पाथवे भी बोलते हैं, क्योंकि जिन साइंटिस्ट ने इनको कवर किया, डिस्कवर किया था, एमडन, मेयरहोफ और परनास, उसके नाम पे होता है। टेन स्टेप ये रिएक्शन होती है, ठीक है, और ये कहाँ पे अकर होती है आपकी साइटोप्लाज्म। नेक्स्ट क्वेश्चन है one molecule of glucose on complete oxidation. हमने बोला कि ग्लूकोज पहले चेंज हुआ पायरुवेट में, अब कंप्लीट ऑक्सीडेशन होता है तब क्या होगा? जैसे देखो यहाँ पे देखें, हमने जो ग्लूकोज का इंटेक किया तो पहले वहाँ पे पायरू, पहले वो पायरुवेट में चेंज होगा। ठीक है, कौन सी साइकिल यहाँ पे होती है हमारी, होती है ग्लाइकोलाइसिस। ठीक है, प्रॉपरली दिख रहा है हमें। फिर क्या होता है, ये पायरुवेट आपका क्रेब साइकिल में एंटर करेगा, क्रेब साइकिल में होगा और यहाँ पे हमारा क्या होगा, दोबारा से इसका फर्दर ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन होता है। ठीक है, फिर क्या होगा, अब यहाँ पे क्या हुआ, जब इस ये साइकिल हुई पहली वाली ये और ये, तो यहाँ पे हमारे क्या हुए, कुछ इंटरमीडिएट एनर्जी फैक्टर्स बन गए। ठीक है, कंफ्यूज मत होना, I think confuse हो सकते हैं टीजीटी वाले बच्चे, बस इतना बता देती हूँ। मतलब कंप्लीट ऑक्सीडेशन का मतलब है लास्ट में हमारी इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन एटीपी बनाएगी और बॉडी को एनर्जी की ही ज़रूरत होती है, तो हमारी एनर्जी करेंसी ऑफ सेल यानी एटीपी बनती है। ये होता है कंप्लीट ऑक्सीडेशन आपका फूड का। ठीक है, ये सब इनकम्प्लीट ऑक्सीडेशन है। कंप्लीट ऑक्सीडेशन होगा जब आपका सी ओ टू प्लस वाटर बनता है। ठीक है, तो टोटल आपकी 38 एटीपी बनेगी। कंप्लीट ऑक्सीडेशन का मतलब है सी ओ टू और वाटर बन गए और बॉडी को एटीपी दे दी, जो खाना था उससे एनर्जी मिल गई यानी एटीपी बना दी। ठीक है, इसके डिटेल में साइकिल्स कभी भी नहीं पूछेंगे आपसे। Which of the following have same functions, यहाँ पे पूछा है कि सेम फंक्शंस किस किस के हैं। स्टोमेटा एंड वेन्स कोई सेम फंक्शन नहीं है। स्टोमेटा एंड लेंटिल्स, हाँ दोनों ही रेस्पिरेशन करते हैं, दोनों के सेम फंक्शंस। फिर है refer to the given graph and answer the following questions. यहाँ पे इन्होंने क्वेश्चन के अंदर ग्राफ दिया है और इन क्वेश्चंस को हमें सॉल्व करना है। ठीक है, एयर प्रेशर बताया है यहाँ पे लंग्स में, तो ये हमारी वेव दी है, इसको देखेंगे। Which of the following reason indicates inhalation, तो इनहेल जब सांस अंदर लेंगे तो ये सांस हमने इनहेल किया है ना, तो that is R and T, R to T, वैसे are to S होना चाहिए I think, but यहाँ पे ये वेव खत्म नहीं हो रही, तो are to T he answer I think correct answer होगा इसका। ठीक है, फिर है क्वेश्चन आपका, which of the following correctly describe the state of the rib cage and the shape of diaphragm at Q. यहाँ पे क्यू के अंदर आपका क्या होगा, कौन सी डायफ्राम की शेप होगी। अब देखो आपका जो डायफ्राम होता है क्या होता है, इस तरीके से ये आपकी लंग्स हो गई, ठीक है, ये आपकी लंग्स हो गई। इनके नीचे यहाँ पे आपका डोम शेप एक डायफ्राम प्रेजेंट होता है, ठीक है। ये डायफ्राम क्या होगा, जब आपका फ्लैट हो जाता है, जब आप इनहेल करते हो, और जब आप एक्सहेल करते हो ये दोबारा से इस तरीके से आपका हो जाता है। अब इन्होंने पूछा है क्यू केस में क्या हो रहा है, ये एक्सहेल कर रहा है, हवा बाहर निकाल रहा है, तो उस केस में आपका जो डायफ्राम है वो किस शेप का होगा, तो उस केस में जो आपका डायफ्राम है वो दोबारा से डोम शेप का हो जाएगा। तो आपका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा। The shape of the curve above will change when the person is doing vigorous exercise. जब हम ज़्यादा एक्सरसाइज करेंगे तो हमें पता है कि हम ज़्यादा तेज़ तेज़ सांस लेते हैं, इनहेल ज़्यादा करते हैं, एक्सहेल ज़्यादा करते हैं, ठीक है। तो उस केस में ये जो ग्राफ है ये चेंज हो जाएगा। Which of the following correctly describe the changes, तो कौन कौन से चेंजेस होंगे, पी टी एच क्यू में हमें डिस्टेंस देखना है। और ये जो मैं प्रैक्टिस सेट है ना डेली डालती रहूँगी। अगर आप लोग चाहते हो लाइव क्लासेस लूँ तो मेरे को कमेंट सेक्शन में बता देना, फिर मैं डेली आपकी जो प्रैक्टिस सीरीज़ है वो लाइव क्लास में ले लूँगी। अब देखो ज़्यादा बच्चे तो जुड़े नहीं हुए हैं तो मैं इसलिए रिकॉर्डेड ही डाल देती हूँ, क्योंकि रिकॉर्डेड में जल्दी क्वेश्चन कवर हो जाते हैं, ठीक है। तो अगर आप लोग चाहते हो, मतलब अगर ज़्यादा मैसेज आए, मुझे लगा ज़्यादा बच्चे जुड़े हुए हैं, तो फिर मैं लाइव प्रैक्टिस सेशन ले लूँगी, अदरवाइज़ फिर रिकॉर्डेड में आपके ज़्यादा क्वेश्चन हो जाते हैं तो मैं रिकॉर्डेड ही रखूँगी, ठीक है। हमें डिस्टेंस देखना है पी और टी और एच और डी में, यानी इनहेल और एक्सहेल के बीच में हमें डिफरेंस देखना है। तो इसमें क्या होगा आपका, देखो पहले देखेंगे distance between P and T. जब एक्सरसाइज करेंगे तो क्या होगा, पी और टी का ये जो डिफरेंस है ये कम हो जाएगा, क्योंकि हमारे जब आप एक्सरसाइज करते हो हमारी ब्रेथ शॉर्ट हो जाती है, ठीक है। तो ये तो आपका डिक्रीज होगा, तो ये दो ऑप्शन तो आपके कट गए। अब बचता है हमारा distance between H and Q. H और क्यू ये वाला जो आपका डिफरेंस है ये इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है, लंबी सांस लोगे तो आपका सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। Next question is which of the following is an incorrect comparison. यहाँ पे इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि इनकरेक्ट कौन सा है। कुछ फीचर्स दिए हैं, फिर एरोबिक रेस्पिरेशन का है, एनएरोबिक। एरोबिक का मतलब जब ऑक्सीजन की प्रेजेंस में आपका रेस्पिरेशन होता है उसको हम एरोबिक रेस्पिरेशन बोलते हैं। एनएरोबिक रेस्पिरेशन जब ऑक्सीजन की एब्सेंस में आपका रेस्पिरेशन होता है उसको हम एनएरोबिक रेस्पिरेशन बोलते हैं।
तो यहाँ पे इनकरेक्ट पूछा है, यानी गलत कौन सा है। कंजप्शन ऑफ ऑक्सीजन, हमने अभी मैंने बताया कि एरोबिक का मतलब यही होता है कि ऑक्सीजन यूज हो रही है, तो फर्स्ट तो ठीक है, हमसे इन-, इनकरेक्ट पूछा है। एफिशिएंसी ऑफ एनर्जी प्रोडक्शन, अब देखो एरोबिक में क्या हो रही है, ऑक्सीजन यूज़ करने में भी हमारी एनर्जी खर्च हो रही है, तो ये भी आपका ठीक है, लो होती है, इसमें हाई होगी। नहीं नहीं, ये इसका बी ऑप्शन आपका इनकरेक्ट है। एफिशिएंसी एनर्जी की यहाँ पे हमारी लो नहीं होती, हाई होती है। ग्लूकोज का ऑक्सीडेशन कंप्लीट होता है क्योंकि यहाँ पे हमारे एंड प्रोडक्ट्स बन जाते हैं और प्रोडक्ट ऑफ रेस्पिरेशन ये रहा C O two plus water ही बनते हैं, यहाँ पे लैक्टिक एसिड इथेनॉल बनते हैं, तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट होगा। फिर नेक्स्ट है आपका question number thirty eight, refer to the given comparison between photosynthesis. आपको कंपैरिजन बताना है फोटोसिंथेसिस और रेस्पिरेशन के बीच में, ठीक है। अब हमें पता है प्लांट्स फोटोसिंथेसिस भी करते हैं, रेस्पिरेशन हम भी करते हैं और प्लांट्स भी करते हैं। अब इसका फीचर क्या होगा, इसमें से आपको कर, बताना है कंपैरिजन और इनकरेक्ट कंपैरिजन बताना है, ठीक है। तो इनमें से जो ऑप्शन आपका इनकरेक्ट होगा उसको हमारा राइट आंसर हम कंसिडर करेंगे। तो देखो फर्स्ट है लोकेशन, हमें पता है फोटोसिंथेसिस कहाँ पे होता है, क्लोरोप्लास्ट में होता है, क्लोरोफिल की प्रेजेंस में होता है, रेस्पिरेशन माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट है, तो फर्स्ट जिस जिसमें होगा हम उसको काट देंगे। इसमें है ये रहा फर्स्ट, तो ये वाला ऑप्शन भी कट जाएगा, ठीक है। अब दोनों में सेकंड है तो सेकंड तो आपका मतलब इनकरेक्ट है ही, बेशक से आप ना भी पढ़ो तो भी चल जाएगा, इनकरेक्ट है। दूसरा आपका यहाँ पे सिक्स्थ वाला, ये भी इनकरेक्ट है, और आपका सेवन्थ। तो हमें तीन ऑप्शन अब बस देखने हैं और उससे हमारा आंसर निकल आएगा। Occurrence day, photosynthesis of course दिन के अंदर होता है क्योंकि दिन के अंदर फोटो का मतलब लाइट और सिंथेसिस मतलब ग्लूकोज का प्रोडक्शन, तो यहाँ पे दिन के केस में आपका ये प्रोडक्शन होता है, तो ये वाला करेक्ट होगा। नाइट में रेस्पिरेशन दिन और रात दोनों में होता है, तो ये थर्ड ऑप्शन करेक्ट होगा, तो सी ऑप्शन इसका नहीं आ सकता है ना। पर यहाँ पे डे प्लस नाइट आना चाहिए था। चलो आ, ये ऑप्शन और देख लेते हैं, सिक्स, बस थर्ड से ही हमें डिफ्रेंशिएट करना है। ओके, मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पे डे प्लस नाइट लिखना चाहिए था क्योंकि प्लांट्स आपके पूरे दिन रात रेस्पिरेशन करते हैं और यहाँ पे प्लांट्स मेंशन ही नहीं है, तो हो सकता है ये एनिमल्स के बारे में भी पूछा हो, तो I think ये सी ऑप्शन को ही हम करेक्ट कंसिडर करेंगे, ठीक है, क्योंकि ये इनकरेक्ट ही मानेंगे क्योंकि रेस्पिरेशन प्लांट्स भी दिन और रात दोनों टाइम करते हैं, बस रात में फोटोसिंथेसिस नहीं करते। नेक्स्ट है आपका refer to the given figure, answer the following questions.
ठीक है, बाकी ये क्वेश्चन हम नेक्स्ट क्लास के अंदर करेंगे। ठीक है, हम छोटे ही प्रैक्टिस सेशंस रखेंगे ताकि आप जितने क्वेश्चन करो अच्छे से मतलब वो कंसेप्ट आपके प्रॉपरली हो जाए। ठीक है, हाँ अगर आप लाइव क्लासेस के लिए जाते हो ना, अगर ज़्यादा बच्चों मतलब इस फेवर में होंगे तो मैं लाइव क्लासेस ले लूँगी। प्रैक्टिस सेशन बाकी रिकॉर्डेड में मैं डेली डाल दूँगी आपके टीजीटी के लिए। ठीक है, तो आपका जैसा अगर ज़्यादा बच्चे बोलेंगे तो उस अकॉर्डिंग हम देख लेंगे, तो आपको जैसा मन हो तो आप कमेंट सेक्शन में ड्रॉप कर देना। Okay, thank you everyone.